तस्वीरों में जो आप इमारत देख रहे हैं, ये कोई किला नहीं है, बल्कि ब्रिटिश गवर्नमेंट के समय अंग्रेज़ों द्वारा बनाया गया घंटाघर है, जिसका निर्माण लगभग 1819 के आसपास हुआ था। आज़ादी के बाद उन्नीस सौ सत्तावन में इस घंटाघर को महारानी लक्ष्मीबाई टावर नाम दिया गया है। हालाँकि आज भी इसे घंटाघर के नाम से ही लोग जानते हैं और पहचानते हैं। यह घंटाघर मध्य प्रदेश के खरगोन जिला मुख्यालय से करीब 50 किलोमीटर दूर मंडलेश्वर के मुख्य एमजी मार्ग पर स्थित है। इतिहास के जानकार दुर्गेश कुमार राजदीप के अनुसार आज से करीब इक्यासी बरस पहले 2 अक्टूबर 1942 को मंडलेश्वर जिला जेल में बंद अड़सठ क्रांतिकारियों ने जेल का दरवाजा तोड़कर नगर में रैली निकालकर घंटाघर चौक पर पहुँचे और यहाँ आज़ादी के दीवानों ने धूमधाम से Mahatma Gandhi का जन्मदिन मनाया और यहीं पर बैठकर क्रांतिकारियों ने पूरी रात bhajan kirtan किए। अगले दिन सुबह क्रांतिकारी घंटाघर चौक पर तिरंगा फहराकर वापस लौट गए। तभी से आज तक यहाँ परंपरा रही है कि हर साल 15 अगस्त स्वतंत्रता दिवस और 26 जनवरी गणतंत्र दिवस पर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता द्वारा ध्वजारोहण किया जाता है। क्षेत्रीय स्कूलों के करीब 3000 बच्चे यहाँ रैली के रूप में एकत्रित होते हैं। झंडा फहराए जाने और फिर राष्ट्रगान के बाद ही आगे बढ़ते हैं। इसी वजह से यह स्थान झंडा चौक के रूप में भी पहचाना जाता है। घंटाघर है, क्या इसका इतिहास?
देखिए, जब ये वाला क्षेत्र तो वैसे उस टाइम पे 1819 में बाजीराव पेशवा के अधीन था और अंग्रेज़ और मराठों के बीच महिदपुर की लड़ाई के बाद ये वाला जो एरिया है, मंडलेश्वर एरिया, ये अंग्रेज़ों के कब्ज़े में आ गया था। तो जहाँ भी अंग्रेज़ जाते थे तो वो अपना एक घंटाघर भी बनाते थे, एक रेजिडेंट हाउस यहाँ मंडलेश्वर में बना है और ये घंटाघर उन्होंने 1819 के आसपास बनवाया था। और ये यहाँ से वो पूरे इस क्षेत्र से वो पूरे इलाके पे नज़र रखते थे। और घंटाघर का इतिहास को आगे बढ़ाएंगे तो जब अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई तो महारानी लक्ष्मीबाई से प्रभावित होकर, उनकी क्रांति में भूमिका से प्रभावित होकर इसका नाम महारानी लक्ष्मीबाई टावर रखा गया। कालांतर में फिर यहाँ पर 2 अक्टूबर 1942 को एक बड़ी महत्वपूर्ण घटना घटी थी कि यहाँ पर जो अगस्त क्रांति चल रही थी, भारत छोड़ो आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन के समय काफ़ी सारे क्रांतिकारी होलकर स्टेट के टाइम पे पकड़े गए और उस टाइम पे ये होलकर स्टेट में आ गया था मंडलेश्वर। और फिर लगभग सिक्सटी एट अड़सठ क्रांतिकारियों को पकड़ा था और उनको मंडलेश्वर की जिला जेल में रखा था और उन्होंने कहा था कि हम 2 अक्टूबर को गांधी जी का जन्मदिन मनाएंगे। तो प्रशासन की अनुमति नहीं मिली, लेकिन फिर भी उन्होंने 2 अक्टूबर को जेल तोड़ने के बाद यहाँ पर इसी झंडा जो घंटाघर पे आए और यहाँ पर रात भर कार्यक्रम चला, bhajan kirtan चला, गांधी जी का जन्मदिन मनाया और सवेरे फिर वो वापस यहाँ पे इस चौक पर उन्होंने तिरंगा फहराया और फिर वापस जेल गए थे। तो तिरंगा फहराने की परंपरा भी तब से ही चली आ रही है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता यहाँ पर प्रति छब्बीस जनवरी और पंद्रह अगस्त को इसीलिए तिरंगा फहराते कि तिरंगा फहराने की परंपरा दो अक्टूबर उन्नीस सौ बयालीस को पड़ी थी। और उसके बाद अगर देखा जाए तो यहाँ पर काफ़ी अच्छा इसका कांग्रेस के शासनकाल में इसका जीर्णोद्धार भी करवाया गया था और ये अब नए नए रूप में है, घड़ी भी बदल दी गई है। और निमाड़ के जो तीन नाथ हैं, काशीनाथ, बैजनाथ और विश्वनाथ, ये यहाँ पर उसी दो अक्टूबर की घटना में शामिल थे। निमाड़ के महत्वपूर्ण क्रांतिकारी थे। काशीनाथ त्रिवेदी और बैजनाथ महोदय मंडलेश्वर प्रॉपर के थे और जो कि पहले सांसद बने मध्य भारत के, और विश्वनाथ खोड़े भी राजनीति में अच्छा रुतबा रखते थे। इस तरह से इसका इस घंटाघर का महत्व है।
तो ये थे इतिहासकार दुर्गेश राजदीप जी, जिन्होंने महत्वपूर्ण जानकारी दी है। वे बताते हैं कि घंटाघर अति प्राचीन ब्रिटिश सरकार का बना हुआ है। उनका उस समय जब अंग्रेजी हुकूमत थी तो वे हर जगह इस तरह के घंटाघर बनाती थी। उस समय ही अंग्रेज़ों द्वारा जो क्रांतिकारी थे उन्हें जेल में बंद किया गया था और उन्हीं क्रांतिकारियों द्वारा यहाँ पर रात भर रह करके गांधी जी का जन्मदिन मनाया गया। दीपक पांडे, Local18, खरगोन। अंग्रेज़ों के समय शुरू की गई मंडलेश्वर की जेल आज भी यहाँ मौजूद है और उसमें अभी भी कैदियों को रखा जाता है। गांधी जी का जन्मदिन मनाने के लिए जेल का दरवाज़ा तोड़कर बाहर निकले अड़सठ क्रांतिकारियों के नाम आज भी जेल में शिला पट्टिका पर लिखे हुए हैं। जेल तोड़ने की घटना में निमाड़ के प्रमुख क्रांतिकारियों में शामिल मंडलेश्वर के बैजनाथ महोदय, खरगोन के विश्वनाथ खोड़े और कुक्षी के काशीनाथ त्रिवेदी भी शामिल थे, जो आज़ादी के बाद कई बड़े राजनीतिक पदों पर सुशोभित हुए हैं। इनमें बैजनाथ महोदय पश्चिम निमाड़ के पहले सांसद बने थे। जेल में लगी शिला पट्टिका और उस पर लिखे नामों को आप तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं। वर्ष 2016-17 में मंडलेश्वर नगर परिषद के द्वारा महारानी लक्ष्मीबाई टावर यानी घंटाघर का जीर्णोद्धार करवाया गया और नई घड़ी लगाई गई। आज भी यह घड़ी हमें उस दौर की ओर ले जाती है जब आज़ादी के दीवानों ने यहाँ गांधी जी का जन्मदिन मनाया था। दीपक पांडे, Local18, खरगोन।